Hello students, how are you? I hope all of you will be fine. So, कैसे हैं आप सभी? अच्छे ही होंगे। तो चलिए आज हम एक बेहतरीन टॉपिक स्टार्ट करते हैं जिसका नाम क्या है, Pythagoras Theorem. वैसा माना जाता है कि ये हमारे भारतीय वैज्ञानिक, भारतीय mathematician, that means Indian mathematician Baudhayana के द्वारा ये खोजा गया था। That is invented by, discovered by Baudhayana. तो चलिए इसके बारे में हम लोग स्टार्ट करते हैं कि आखिरकार ये है क्या, ठीक है, किस तरह से इसका एप्लीकेशन होता है और किस तरह से ये हमारा वर्क करता है किसी भी लेवल पर। ये जो फॉर्मूला है आपका हर एक लेवल में यूज़फुल है, ये किसी भी लेवल के लिए यूज़फुल है, चाहे वो आपका हायर सेकेंडरी लेवल हो, चाहे वो सेकेंडरी लेवल हो, चाहे वो गवर्नमेंट एग्जाम हो, चाहे कोई भी एग्जाम्स हो। अगर मैथमेटिक्स बच्चा पढ़ता है तो उसके हर एक क्वेश्चन में लगभग अप्रॉक्सीमेटली हमारा Pythagoras Theorem यूज़ होता है। ट्रिग्नोमेट्री में तो पूरा यूज़ ही होता है Pythagoras Theorem. तो आज की वीडियो में हम लोग क्या करेंगे, Pythagoras Theorem क्या होता है, उसका स्टेटमेंट क्या है वो देखेंगे और उसका एप्लीकेशन यानी कैसे यूज़ करना है वो हम लोग देखेंगे। क्लियर है? तो चलिए स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका S J Dubey सर और हमारा वाई ई सी चैनल और Mathematics Hub पे आपका welcome है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं Pythagoras Theorem. उसको जानने से पहले हम लोग ये स्टार्ट करते हैं कि राइट एंगल ट्रायंगल क्या होता है। First of all we discuss about right angle triangle. Then what is the right angle triangle? जिसका एक साइड कैसा होगा, सॉरी, जिसका एक एंगल कैसा होगा 90 डिग्री, लेकिन किसका, किसी ट्रायंगल का। अगर कोई आपके पास ट्रायंगल है, ठीक है, अगर यहाँ आपके पास कोई ट्रायंगल है और उसका एक एंगल क्या हो 90 डिग्री हो, उसका एक एंगल कैसा हो 90 डिग्री हो, तो वो हमारा क्या होता है, राइट एंगल ट्रायंगल होता है। That means R A T होता है। इतना तो पता है आपको, इतना तो आपको पता होना ही चाहिए। 90 की जो सामने वाली साइड होती है that means A C, A से लेकर सी तक, ये हमारा हाइपोटेनियस होता है, that means H short में। और ये जो स्लीपिंग लाइन है that means horizontal line है, ये हमारा क्या है, बेस है, that means B. Clear है? और ये जो है आपका perpendicular line that means standing line, वो हमारा क्या है, परपेंडिकुलर है, ठीक है। तो पाइथागोरस ने बोला क्या था, स्टेटमेंट क्या है उसका? उनका स्टेटमेंट ये है, In any right angle triangle, in any, sorry, in any right angle triangle, बराबर, the square of hypotenuse, the square of hypotenuse, the square of hypotenuse, ठीक है, the square of hypotenuse is the sum of, is the sum of squares of other squares of other two sides. मतलब समझ में आया नहीं? मतलब इसमें ये बोला गया है कि किसी भी राइट एंगल ट्रायंगल में हाइपोटेनस का जो स्क्वायर होगा, ठीक है, हाइपोटेनस क्या है आपका ए सी है, जो हाइपोटेनस का स्क्वायर होगा, मान लो अभी एच नहीं है, बी नहीं है, पी नहीं है, हाइपोटेनस का जो स्क्वायर होगा 90 के सामने वाला जो साइड ए सी है उसका जो स्क्वायर होगा वो सम होगा। किसका सम होगा भाई? अदर टू साइड के स्क्वायर का, that means A B के स्क्वायर का और बी सी के स्क्वायर का सम होगा। अंडरस्टैंड? जो हाइपोटेनस होगा वो स्क्वायर होगा, ठीक है, उसका जो स्क्वायर होगा वो सम होगा किसका? इसको छोड़कर बाकी दो लोगों के स्क्वायर का सम होगा, बराबर है। यानी जो, जो तिरछी लाइन है बाकी दो लाइन के स्क्वायर का सम होगा ऐसा। अब हाइपोटेनस ये हमारा क्या है? एच है, ठीक है, और ए बी हम लोग क्या लेते हैं? पी लेते हैं, परपेंडिकुलर। और बी सी क्या है? बेस है, तो इसको बी लेते हैं, ठीक है। So this is the formula to find out the hypotenuse of any right angle triangle. Understand? ये हमारा फॉर्मूला है जिसके द्वारा हम लोग किसी भी दो साइड अगर दिया हो तो किसी भी तीसरे साइड को पता करने के लिए ये यूज़ होता है, बराबर है, क्लियर है। चलिए देखें, देख, इसका यूज़ करके देखते हैं हम लोग। जैसे, जैसे कि, अ, बोल दिया गया हो कि ये वाला 5 है, नहीं नहीं छोड़िए, ये वाला 6 है, ये वाला 8 है, तो ये वाला निकालिए, ठीक है। तो पहले डिसाइड कर लो, ये आपका बेस है, ये आपका परपेंडिकुलर, ये आपकी हाइपोटेनस, हाइपोटेनस तो गायब है, तो we can write using Pythagoras theorem, PT theorem in triangle, in right angle triangle ABC, ठीक है। Then how can we write h square is equal to p square plus b square, clear है। तो what is value of h? No, it is not given, but what is the value of p? 6. What is the value of b? 8, clear है। अभी 6 का स्क्वायर क्या होता है? 36, 8 का स्क्वायर कितना होता है? 64। दोनों को प्लस करोगे then what we get 100। ये जो स्क्वायर है वो इस साइड आएगा, क्या हो जाएगा? रूट। तो 100 का स्क्वायर रूट किसका होता है, कितन-, कितना होता है? वो होता है 10। 100 का स्क्वायर रूट क्या होता है? 10 होता है। चाहो तो आप स्क्वायर रूट कर सकते हो अगर आपको ना आता हो तो। चलिए स्टार्ट कर देते हैं। फैक्टर करेंगे, क्या करेंगे? फैक्टर, प्राइम फैक्टराइजेशन करेंगे। 2 से कटेगा कितना आया? 50 आया। 2 से कटेगा कितना आया? 25 आया। 5 से कटेगा कितना आया? 5 आया। 5 से कटेगा कितना आया? 1 आया। तब तक करना जब तक 1 ना आ जाए। एक का पेयर बना 2 मिला, एक और पेयर मिला 5 का, 5 मिला, कितना हुआ? टू फाइव ज़ा 10। Then what is the value of root hundred? 10। तो इस तरह से 10 हमारा आ गया, बराबर है। ये तो हमने एक एग्जाम्पल लिया था किसी भी राइट एंगल ट्रायंगल के लिए, बराबर है। अब कुछ और लेते हैं। मान लो ये कि ये 5 है, ठीक है, ये वाला 4 है, तो ये वाला पता करो। तो ये क्या है? एच, ये क्या है? बी, ये क्या है? पी। हमें क्या फाइंड करना है? Perpendicular. Now use the Pythagoras theorem, that means h square is equal to p square plus b square. Formula तो हमारे पास एक ही है, यूनिवर्सल। क्या? H square is equal to p square plus b square. Now you can use the formula. What is the value of h? 5, 5 square. What is the value of b? Uh, sorry, p, p square. P की वैल्यू तो कोई है नहीं। What is the value of b? 4, 4 का square. What is the value of 5 square? 25, p square. What is the value of 4 square? 16. 16 goes to the right side. No, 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 left side and becomes negative. That means 25 minus 16 is equal to p square. That means p square कितना हमारे पास आया? 25 में 16 घटाओ 9। P बराबर कितना आया? रूट में 9। तो कितना आएगा? P बराबर 3, बराबर है। तो इस तरह से हमने देखा कि Pythagoras Theorem के द्वारा अगर दो चीज़ें दी गई हैं किसी भी राइट एंगल ट्रायंगल में, अगर दो साइड दिया गया, कोई भी दो साइड अगर दिया गया, तो आप तीसरे साइड को ऑटोमेटिकली फाइंड आउट कर सकते हो by using h square is equal to p square plus b square. I think आपको वीडियो समझ में आया होगा, ठीक है। इसके आगे और भी वीडियो हम लोग के आएंगे जो कि आपके गवर्नमेंट एग्जाम से रिलेटेड होगा या फिर किसी भी इंपॉर्टेंट टॉपिक से रिलेटेड होगा या फिर किसी, अ, लेवल के लिए अप्लाई होगा। ओके, तब तक के लिए सब खैर।